दोस्तों, आज का हमारा जो प्लान है वो East facing है, यानी पूर्व मुखी का प्लान है। इस प्लान की साइज की अगर हम बात करें तो ये है 45 फीट लंबा। दोस्तों, यदि आपका प्लॉट का साइज भी 15 बाई 45 फीट है और आप East facing का कोई प्लान ढूंढ रहे हैं तो आप इस प्लान को जरूर देखें। इस प्लान की पूरी जानकारी आपको हमने इस वीडियो में दे रखी है। दोस्तों, अगर आपके प्लॉट का साइज थोड़ा डिफरेंस है तो भी आप हमारी चैनल पे जाके हमारे प्लेलिस्ट में all two D house plan में अपना साइज का प्लान ढूंढ सकते हैं। अगर आपका प्लान नहीं है हमारे प्लेलिस्ट में तो आप हमें संपर्क करें, आप हमें कॉल कर सकते हैं या फिर आप हमें कमेंट करके अपनी साइज और अपनी रिक्वायरमेंट बताएं। हम आपको ज़रूर आपके साइज का प्लान बना के अपने यूट्यूब चैनल पर दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस प्लान के बारे में बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वाहिद खान और आप सभी का हमारे GHARg CONTRACTOR YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का जो हमारा प्लान है वो है 15 बाई 45 फीट का। दोस्तों, इस प्लान में हमने आपको तीन बेडरूम दे रखा है और साथ में दो बाथरूम, एक किचन और एक आंगन दे रखा है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, इस प्लान की पूरी जानकारी देने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे इस GHARg CONTRACTOR YouTube channel पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए। और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, इस प्लान को हम समझते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यह जो प्लान है वो East facing यानी पूर्व मुखी का प्लान है। इस प्लान में जो एंट्री गेट आपको मिलेगा, अंदर जाने के लिए जो रास्ता मिलेगा मकान में, वो यहाँ पे हमने दे रखा है। मेन डोर आपका यहाँ पे लगेगा। मेन डोर से जैसे ही आप अंदर आएंगे आपको एक साढ़े तीन फीट की गली मिलेगी और गली के सामने ही आपको पहला बेडरूम मिलेगा। इस बेडरूम का जो डोर है यहाँ पे लगा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। इस बेडरूम का जो साइज है वो साढ़े नौ फीट बाई साढ़े नौ फीट का है। इस बेडरूम में आपको दो विंडो मिलेंगे, एक अंदर की तरफ और एक बाहर की तरफ। विंडो का साइज आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इस बेडरूम के बगल से ही हमने स्टेयर यानी जीना दे रखा है। जीना आपका यहाँ से चढ़ेगा और इस जीने के नीचे ही आपको एक बाथरूम मिलेगा जो कि दूसरा बाथरूम होगा। पहला बाथरूम आपका यहाँ पे है। इस बाथरूम का जो साइज है वो तीन फीट बाई पाँच फीट का है। बाथरूम का डोर वैसे तो हमने यहाँ से लगा रखा है। अगर आप चाहें तो इस बेडरूम से भी आप इस बाथरूम को अटैच कर सकते हैं। उसके बाद में जीने के बगल में ही आपको दूसरा बेडरूम मिल रहा है। इस बेडरूम का भी साइज सेम ही है, साढ़े नौ फीट बाई साढ़े नौ फीट का है। इस बेडरूम में आपको केवल सिंगल विंडो मिल रही है जो कि यहाँ पे लगी हुई है। डोर आपको यहाँ पे मिलेगा। बगल की साइड में हमने कोई विंडो नहीं दे रखी है। अगर आपका प्लॉट या आपकी ज़मीन खुली है, बगल में कोई मकान या मकान नहीं बन रहा है तो आप यहाँ पे विंडो लगा सकते हैं अपने हिसाब से। इस बेडरूम के बगल में आपको किचन मिल रहा है। किचन का जो साइज है वो सात फीट बाई पौने छः फीट का है। किचन का साइज भी ठीक ठाक ही है और साथ में इस किचन के सामने ही आपको आंगन मिल रहा है। इस आंगन का जो साइज है वो सात फीट बाई साढ़े सात फीट का है। आंगन काफ़ी बड़ा है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप दो तीन कुर्सियों का आप डाइनिंग टेबल भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे हमने ओटीएस के लिए स्पेस छोड़ रखा है। आपका ऊपर जो छत पड़ेगा उसके ऊपर यहाँ पे जाली लगेगी, जिससे पूरा घर आपका वेंटिलेट होता रहेगा और उजाला भी रहेगा। और ओटीएस के सामने ही हमने दूसरा बाथरूम दे रखा है। इस बाथरूम का साइज़ बड़ा है। इसका जो साइज़ है लंबाई में साढ़े छः फीट है, चौड़ाई साढ़े तीन फीट का है। और यहाँ पीछे की तरफ़ आपको तीसरा वाला यानी आखिरी बेडरूम मिल रहा है। ये बेडरूम भी बड़ा है। इस बेडरूम का जो साइज़ है वो ग्यारह बाई साढ़े नौ फीट का है। इस बेडरूम से ही अटैच आपको एक छोटा सा यहाँ पे स्टोर रूम मिल रहा है। इस स्टोर रूम में आप अपनी अलमारी लगा सकते हैं या आप अपने कपड़े वगैरह रख सकते हैं। जगह वेस्टेज ना हो इसीलिए हमने यहाँ पे स्टोर रूम दे दिया है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने प्लान समझ लिया होगा। अगर आप भी हमसे किसी भी प्रकार का कोई प्लान बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे ज़रूर संपर्क करें। हम आपके उस साइज़ का प्लान बना के अपने यूट्यूब चैनल पर ज़रूर अपलोड करेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आप हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और साथ में इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।